कोडिनेट्स पे यह मतलब रखे हुए हैं तो हमें निकालना है अब दो चार्ज के बहुत आसानी से निकाल लेते हो एक प्लस है दूसरा वाला भी माइनस है तो उनके बीच का डिस्टेंस आप निकाल के चार्ज से मल्डिप्लाई कर देते हो लेकिन यहां पर तीन चार्ज है पहले चार्ज का से यह हमारा जिए सबसे पहला वाला जो चार्ज की वो तो लो Q वो X Y axis पर है तो यहाँ यहाँ चार्ज यहाँ आ गया 0,1,0 पर जो की plus Q है बराबर है दूसरा वाला चार्ज माइनस Q 0,0 कहा हो था origin पर आ गया यहाँ पर है minus 2Q और इसका coordinate है 0,0 तीसरा वाला चार्ज कहा है X is equal to X axis पर है वो यहाँ पर है 1,0,0 पर यह plus Q तो इस पूरे सिस्टम में तीन चार्ज है अब ऐसे कोशिन को करने लिए सबसे पहले हम डाइपोल को identify करेंगे तो डाइपोल किसके किसके बीच होता plus और minus के बीच यह जो plus plus वाले है इनके बीच तो कभी डाइपोल बनेगा ही नहीं या यह जो minus 2 वाला है यह minus 2Q actually यह दो के सम से बना है minus Q और minus Q यह बराबर है तो एक minus Q और एक plus Q तो यहां इनके बीच एक डाइपोल बन गया और डाइपोल मोमेंट की direction negative से positive होता, तो एक dipole moment P इधर चला गया P1 इधर चला गया दूसरा dipole, एक minus इसके साथ, दूसरा plus इसके साथ dipole moment मिलाएगा, P2 vector इधर आ जाएगा, अब ये दोनों 90 degree पे हैं तो resultant कि इधर आएगा resultant, दोनों की magnitude equal है, P1 और P2 magnitude में equal है, dipole moment की magnitude कैसे निकालते हैं चार्ज उनके बीच का distance A है, तो ये आजाएगा Q और A, Q ये क्या है, P1 और P2 का magnitude है, तो P1 Q A और A B Q A, तो ये दोनों 90 degree है तो यहाँ से dipole moment resultant, root 2 Q A के equal हो जाएगा जो की horizontal से 45 degree पर आएगा, resultant लेने आता है, आपको vector से, मतलब root 2 Q A और A option सही है, ये कभी सही नहीं हो सकता क्योंकि यह direction plus x axis में तो कभी dipole moment इधर है, तो resultant कभी x axis में आएगा ही नहीं, क्योंकि ये non-zero है resultant कभी y axis में नहीं आएगा, क्योंकि ये non-zero है, अब resultant जो है, x axis में ये इस वाले line पे भी नहीं आएगा that is, ये हमारा x y plane में resultant आएगा और ये इधर की direction में जाएगा आता है